कि जहिन नमस्कार दोस्तों मैं विराड चोदरी श्वागत आपके अपने यूट्यूब चनल कमांड ओकेड़ में दोस्तों आज का वीडियो बहुत इंपोर्टेंट आप सभी के लिए क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको मेरी पूरी पूरी जर्नी वह बताने वाला क्या नहीं आपको वित प्रूफ में हर एक चीज़ दिखाने वाला हूँ आज के इस वीडियो में आप एंड तक देखिए आपके बहुत सारी चीज़ें आपको हिम्मत देगी क्योंकि जो जीवन हमने जिया है साहिद आप उस जीवन में अभी होई नहीं तो आपको बहुत ज्यादा मदद मिलने वाली है इस वीडियो से एंड तक जरूर देखिए दोस्तों सबसे पहले कि सोच क्या रहा है मेनत कर इस बारवर्दी तेरी होगी ठीक है देखो दोस्तों सबसे पहले मेरी 8th कलास की मारकशिट आपके शामने 8th कलास की मारकशिट मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि 8th कलास में जो मेरे परसंटेज थे 8th कलास में जो मेरे परसंटेज थे वो आपको मैं दिखा रहा हूँ सबसे पहले तो दोस्तों 8th class में मेरे ये देखो 8th class में मेरे 56 percentage थे कितने? 56 परतिसत थे, यानि 56 परतिसत थे मात्र 56 परतिसत थे मेरे आपको मैं एक और बता दूँ, कक्सा 8 में यानि 8th class में मैं एक बार फेल भी वहा हूँ क्या हुआ हूँ? एक बार फेल भी वहा हूँ class 8 में मैं एक बार फेल भी वहा हूँ क्यों? क्योंकि मैंने सुचा है एक बार बड़ी आज़े पढ़ते हैं 8th class को तो एक बार फेल हो गया, ठीक है? फिर दुबारा में मेरे कितने पर्तिशत बनें, 56., तो बहुत सारे बच्चे निराश हो जाते हैं, कि उनकी मतलब उनको कुछ आता नहीं है, यह नहीं होता, तो बताते हैं, हाँ से शुरूआ ठीक है दोस्तों. तो 59 pray तेंद्ट मोंने मेरे कलास 8 में उसके बाद में आगे चलेंगे यह कलास 10 टेंद की टेंद गॉर्ट पार स्मॺ वेसे कई बार बता चुका है कि आपका एक साल या आपका एक दिन कुछ भी डिसाइड नहीं कर सकता दोस्तों थेक है आपका एक साल आपका जीवन डिसाइड नहीं कर सकता, आपका एक फेलिर से आपका जीवन नहीं बदल सकता, तो देखिये Class 10th में, Class 10th में मेरे 42% है, कितने, 42% है, 8th Class में फेल, ठीक है, फिर दुबार में पास करके पर तेंद क्लास में 42 पर्टेंट तो मतलब यह हमारा रिजल्ट रहा है एजूकेशन का तो बहुत सारे बच्चे अभी भी मेरे से पूछते हैं के सर ग्रिस वाले फोरम बढ़ सकते हैं या नहीं बढ़ सकते हैं तो दोस्तों मेरे कहीं ग्रिस नहीं है लेकिन अगर आपके ग देखिया आगे तो अब आगे देखिए यह मेरी 12 क्लास की मारक शिट ठीक है दोस्तों जब हम में बुद्धी आई थी यानि इस टाइम पर जाके हम में बुद्धी आ गई थी और पढ़ने लग गये थे यहां पर हमारे बनेते 32 परसेंट कितने 72 परसेंट अब देखिए एर्थ कलास अब फेल फिर दुबारा में बने हमारे 56 परती सथ टेंथ में एक बार में पास हो गए आप सब जानते हो आगे भी बताएंगे इसके बार में तो वल्ट कलास में हमने बहुत मेनत किती और कितने परसेंटेज बना ले बैतर इसलिए मैं बोलता हूँ एक दिन अगर आप किसी एकजा में फेल होगे कभी निरास नहीं हो आपके कम परती सता निरास नहीं होए अच हमत् Kendra परती दोस्के बाद में दोस्तों यह वह समय है जब मैं तयारी करता था किसकी ऐसे जीडिए करता था dues कि यह चीजिजद वहर बता दू कि यह का आपको सarin Вид से नहीं दिखरेंगे कि एक दो में बहुत करता ना उसके सो रुपय की जूतर बहुत सारी बच्चे बोलते कॉंचे लिए उस समय की पिक है और बहुतका गरीब सस्थिय के हम भी ठीक है कोई बड़े वारी वह नहीं थे हम परसंटेज बहुत गरीब इस तरशी गुज्रें यह पिक देखे आपको काफी कुछ जायर होई रहा होगा ठीक है तो यह उस समय के जब सुबर सुबर रनिक करने के लिए जाते थे ठीक है और की पेड़ वाले मॉबाइल से खबएद रही है कि इसके मॉबाइल से ठीक है आपको कोई पीचे नहीं सब्सक्ता ठीक है यह आप देख सकते हो इस समय हम हमने वह दिन भी जिये हैं जब दूसरों के घर पर जाजा के चोटो से इसे देखते लिए बच्छे अभी तो दिन आप बदल सकते हो मैनत करके तो अमेशा हिम्मत बड़ी होती है इस दुनिया में सबसे बड़ी एकर कोई चीज हो है हिम्मत ठीक है और सबसे चोटी चीज है वह है कमजोरी अगर कोई इंसान अपने आपको कमजोर समझता उससे मुरक कोई नहीं है इसलिए हिम्मत दिया था और यह देखो अससी ऐए मेड है की जब पहली बार मां या मेड होते के यह उंस समय किए ठीक है ईससी जीडिकल दिया था फिर कि यह medical के समय किये, आपने भी photo खिचा होगे, जब medical देने जाओगे, तो फोजियों के साथ में photo खिचा होगे, यह हमने भी photo खिचाई थी, ठीक है, और जिस दिन खिचाई थी, उस दिन सोचा था, एक दिन इसको पहनेंगे, और pen के बताईए, देखिए आगे, यह इस दिन था, यह सबसे बड़ा दिन था, हमारे जिस दिन हम किस में select हो गए थे, ssegd में हमारा क्या हो गया था, selection हो गया था, क्या हो गया था, selection हो गया था, ssegd में हमारा, ठीक है, ssegd में selection हो गया, तो यह हमारे लिए सबसे बड़ा दिन था जिस दिन हम SSE GD में सलेक्ट हो गए ठीक है आप एक दिन हो जाओगे वो दिन आपको पता चलेगा कितना प्राउड फील हो था अपने आपको ठीक है उसके बाद में देखिए यह उस समय का है जब मैं SSE GD में सलेक्ट वा था उसके आज पास के दिन का यह समय है जब तयारी भी में करवा था ता कोचिंगों में जब मेरी खुद की कोचिंग थी और उसमें तयारी करवा था था मैं यह उस समय की फोटो है ठीक है यह जब मैं पहली बार जब जोइन करने गया था CRPF के केम कादरपूर गुर्डगाउंजीसी में उस दिन की पिक है जब फाइस टाइम 21 मार्च को किस डेट को जोइन किया था मैं CRPF 21 मार्च 2017 अभी चार साल पूरे हो गए थे इस बार 21 मार्च 2021 को मेरे कितने यह पूरे हो गए चार साल पूरे हो गए थे और वो पहला दिन है जिस दिन इन फोजी भाईयों के साथ में फोटू खिचाई थी ठीक है यह पहला दिन था जब गुरगाउं में गए थे और जोइनिंग करके आये थे और ये कोमेंट्स वहां फोरम बर के आये थे उसके हाथ के ठीक है तो यह दिन काफी बड़ा दिन था हमारे लिए हम चाहते हैं कि आपको भी दिन बहुत जल्दी नसीब हो और तयारी करो अपने माबाप का सपना पूरा करो तो यह दिन आपको भी बहुत जल्दी नसीब हो दोस्तों उसके बाद में पर्स टाइम वर्दी पहनी थी देखो नाइट में वर्दी मिली थी और उसी टाइम उसी टाइम वर्दी पहन के फेस्बुक पर वोर्ट पर डीपी सब जगए यह फोटो थी अभी यह फोटो दे के लग रही हो कि बहुत कधरनाक लेकिन एक समय था कि यह फ भी सब्षयों को सतीटी तब कि यह ट्रेनिंग टाइम की कुछ पिक आघ्शल है आधिकर यह थेको काला़भूत हो गया ट्रेनिंग में किखाते वे कमान डू ट्रेनिंग ये देखो ट्रेनिंग के कुछ इसे जब आप करने जाओगे आपको पता सलेगा किस परकार से वहाँ पर आपको ये से किच्ड़ों में नुवाए जाएगा आपको अच्छे से देखो पैचानो ये राम में ये वला पैचानो इस पिक में कहां पर? हुआ मैं देखे ये देखो ये वला-क ये विच्र में भी हस रहे हैं है जब ट्रेनिंग आउट वे थे है तो ट्रेनिंग में बेस्ट-िन वेपन हैंडलींग मुझे Vere कि यह वो रिवार्ड कि यह उसका परसती लितर है कि बहुत सारे बोलते हैं कि सर आप कोई आपके बारे में बोलते कमांडो नहीं है तो देख लिए कमांडो ट्रेनिंग किये और यहां पर हूं मैं अगर आप पैचान सकते हो तो यहां पर हूं मैं बहुत सारे लोग बोलते है कि अद ये कमांडो ट्रैनिंग के दोरान हमने जीते थे है पांस एक निकल डिस में कुछ सबस्ट्स होग मारीत है हाइस्ट निकल ढूसरे हंडड्रेड यह मारी कुछ सबमारथी त्वेंटी टोणीवन और तो एक जैस क्या था ऊपने की उसमें की वगदार है में नियुकंट नहीं चाहिए और एक वियातम की जिंदा नहीं चाहिए तो दोस्तों ध्यान रखना जिंदगी में हमेशा कि बुरा समय यह इंसान को मजबूत बनाता ना कि कंजूर ठीक है अगर आपका समय थोड़ा सा बुरा चल रहा है तो हिम्मत दिखाईए ठीक है जो इंसान हिम्मत रखता है उसका कोई बाल बंका भी नहीं कर स हुँती है ठीक है हर एक इंसन किसी भी इंसान को देख लैना उसका कुछ ना कुछ उसके पेयरों में चाहने होंगे और जितने लेकिन हम जहां और आपको और यहां पर पहुंचे तो हमारे लिए इससे मतलब गर्वक की बात और कोई हो नहीं सकती तो अपने आप पर प्राउड करना है या अपने घरवालों को प्राउड करना अपने माबाप का नाम करना है तो आपको करना क्या है जिस जिन्दगी आप करो और अपने माबाप का शपना अवश्य पूरा करो ठीक है तो यह कुछ हमारी जर्णी थी जो आपको दिखा दिये तो हम चाहते हैं कि कुछ दिन बाद में आपकी भी इस परकार के जर्णी हो आप भी दिखाओ हमारे साथ में और जुरूर मोटिवेशन मिलेगा मेरे कहाल स समय हैं वह सारे बच्चे डिप्रेस हो रखें डिमोटिवेशन उनका बढ़ाने के लिए वीडियो बना है तो इसका परदब पर शिर्फ यह है ना कि यह दिखाना कि मैं क्या था क्या हूं सिर्फ आपको दिखाने के लिए कि मेहनत करना निरंतर आप कहां से कहां पहुंच होगी ठीक है जय हिंद जय भरत